Gangster Raju Theth हत्याकांड में बड़ा खुलासा, आनंदपाल की बेटी निकली मास्टरमाइंड, कौन है क्या है पूरा मामला, चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं। Gangster Raju Theth के हत्या की साजिश में शामिल आरोपी Subhash Baral फर्जी पासपोर्ट से दुबई भाग चुका है। अगस्त 2021 में जेल से जमानत पर बाहर आने के बाद Subhash Baral ने जयपुर में व्यापारी से एक करोड़ रुपए की फिरौती मांगी थी। ये फिरौती Raju Theth के मर्डर की प्लानिंग के लिए मांगी गई थी ताकि इन पैसों से दुबई जाकर आराम से मर्डर की प्लानिंग की जा सके। फिरौती की रकम के लिए संपत नेहरा ने मंडोली जेल और Lawrence Bishnoi गैंग ने तिहाड़ जेल से जयपुर के व्यापारी को धमकाया था। जी हाँ दोस्तों, Subhash Baral ने कई और व्यापारियों को धमकाने के बाद मिले पैसों से एक नई स्कॉर्पियो खरीदी थी, पर केस में नाम आ जाने से पहले वह दुबई भाग गया था। Raju Theth मर्डर में Chinu और Subhash Baral का कनेक्शन खंगाला गया तो पता चला कि दुबई में बैठे बदमाश आलीशान जिंदगी जी रहे हैं। दुबई के जिस बंगले में टेहट के हत्यारों की प्लानिंग हुई थी, आज की इस वीडियो में हम आपको वो बंगला और उसकी बेटी से मिलवाते हैं। फर्जी पासपोर्ट बनवाकर सुभाष भी पहुंच गया दुबई। आनंदपाल और Lawrence Bishnoi गैंग का सिंडिकेट पुलिस के लिए लगातार चुनौती बनता जा रहा है। रोहित गोदारा के बाद Subhash Baral भी भारत छोड़कर दुबई पहुंच गया है। सूत्रों का कहना है कि जेल से जमानत पर बाहर आने के कुछ दिनों बाद ही सुभाष ने फर्जी पासपोर्ट बनवा लिया था। इसके बाद वह नेपाल के रास्ते दुबई पहुंच गया था। Subhash Baral इन दिनों आनंदपाल की बेटी Chinu के कांटेक्ट में है और आपको बताएं कि दोनों दुबई की एक ही कॉलोनी के अंदर एक ही बंगले में रह रहे हैं, आलीशान जिंदगी के जी रहे हैं। तो दोस्तों आपको बताएं कि आनंदपाल की बेटी जिसने Raju Theth हत्याकांड की प्लानिंग रची थी वो अब रह रही है दुबई के अंदर इस बंगले में। आप वीडियो में साफ तौर पर देख सकते हैं। और दोस्तों आपको बताएं कि Raju Theth की जमानत से पहले दुबई पहुंच चुका था Subhash Baral. Subhash Baral दुबई पहुंचकर Chinu के साथ उसने प्लानिंग की। Raju Theth की जमानत होने से पहले ही Subhash Baral ने सारी प्लानिंग कर दी थी। फर्जी पासपोर्ट से दुबई भागने के बाद वह आनंदपाल की बेटी Chinu से मिला। जैसे ही Raju Theth जमानत पर बाहर आया उसने प्लानिंग की और Raju Theth को मौत के घाट उतरवा दिया। मर्डर की दूसरी प्लानिंग में भी Subhash Baral का माइंड। दूसरी प्लानिंग भी Subhash Baral ने की थी। अगर एक प्लानिंग फेल होती है तो दूसरी प्लानिंग से जरूर मार देंगे। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिरकार Raju Theth हत्याकांड में पैसों का इंतजाम कैसे हुआ। तिहाड़ जेल गया लॉरेंस का फोन, संपत ने मंडोली जेल में फोन कर दी धमकी। Subhash Baral को आनंद शांडिल्य ने निश्चित भंडारी की पूरी कुंडली दे दी थी। इसके बाद Subhash Baral ने Lawrence Bishnoi को फोन करके पूरी बात बताई। तब लॉरेंस ने अपने सबसे भरोसेमंद संपत नेहरा को जिम्मेदारी दी। लॉरेंस उन दिनों तिहाड़ जेल में बंद था। उन दिनों तिहाड़ जेल के मंडोली जेल में कैद था। संपत नेहरा ने मंडोली जेल से निश्चित भंडारी को व्हाट्सएप कॉल के जरिए धमकी दी और फिरौती मांगकर इस मामले को आगे बढ़ाया।
और आपको बताएं कि राजस्थान में सबसे ज़्यादा फिरौती मांगने के मामले में वांछित रोहित गोदारा यूरोप में बैठा हुआ है और अभी तक फरार है। Gangster Raju Theth हत्याकांड की पूरी प्लानिंग होने के बाद आपको बताया कि आनंदपाल की बेटी से जाकर मिला आरोपी, और जब पूरे पैसों की व्यवस्था हो गई तो आपको बता दें कि Subhash Baral विदेश भाग चुका था और वहीं से बैठकर Raju Theth हत्याकांड की सुपारी दे दी थी। तो दोस्तों आपको सबसे पहले बताया कि Gangster Raju Theth हत्याकांड में चार महीने के बाद एक बेहद चौंकाने वाला खुलासा सामने आया है। इस हत्याकांड की मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि दुबई में बैठी गैंगस्टर आनंदपाल की बड़ी बेटी Chinu है। यह सारा मामला सामने आ चुका है और आपको वीडियो में देख भी सकते हैं कि वो इस बंगले में रहती है। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि कैसे एक Gangster Raju Theth को मारने के लिए बड़े बड़े गैंगस्टर शामिल हुए हैं। Lawrence Bishnoi, आनंदपाल की बेटी संपत नेहरा, Subhash Baral जैसे बड़े बड़े गैंगस्टर का नाम सामने आ रहा है एक Gangster Raju Theth को मारने के लिए। Raju Theth हत्याकांड में Subhash Baral और आनंदपाल की बेटी को कब तक गिरफ्तार कर पाती है पुलिस, अब देखने की बात है। बड़े बड़े गैंगस्टर के नाम शामिल हैं। तो दोस्तों यह था पूरा मामला। आपको वीडियो कैसी लगी नीचे comment करके जरूर बताएं और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं और नीचे comment जरूर करें। एक thank you so much.